Hello friends, welcome to my YouTube channel CSEtutorials। So jQuery सीखने की इस सीरीज़ की ये यहाँ पर 11th video है, जिसमें आज हम बात करेंगे यहाँ पर animation in jQuery। यहाँ पर एनिमेशन को हम कंप्लीट इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे यहाँ पर। सो मे बी ये वीडियो थोड़ी सी लेंदी हो सकती है क्योंकि एनिमेशन को हम इस वीडियो में यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे, कंप्लीट यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले हम बात करते हैं एनिमेशन के बारे में। So with jQuery animation effect you can create your own animation in jQuery। You can animate any HTML DOM element। ठीक है। सो जो एनिमेशन में एनिमेशन है jQuery में animate method है, उसके द्वारा अभी हम देखेंगे एनिमेशन हम खुद के एनिमेशन क्रिएट कर सकते हैं। सो खुद के कस्टम एनिमेशंस क्रिएट कर सकते हैं। इसका मतलब क्या है, इससे पहले हमने देखा था एलिमेंट को हाइड करना, एलिमेंट को स्लाइड करना, ठीक है, टॉगल करना, तो ये सब भी एक तरीके से वो एनिमेशन ही है। ठीक है, जैसे स्लाइड अप स्लाइड डाउन, ये एनिमेशन ही है। बट ये क्या है, इनबिल्ड फंक्शंस हमें यहाँ पर दिए गए हैं। बट जो jQuery में एनिमेशन में animate method है, इसका यूज करके हम खुद के हमारे एनिमेशन क्रिएट कर सकते हैं, अपने तरीके से हम कस्टमाइज एनिमेशन यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। animate method, जो animate method है वो एनिमेशन क्रिएट करने के लिए यूज में लिया जाता है, जिसका सिंटैक्स यहाँ पर आप देख सकते हैं। डॉलर के साथ एलिमेंट सेलेक्ट करते हैं जिस पे एनिमेशन हमें लगाना है, फिर डॉट एनिमेट एक मेथड है और फिर ये तीन यहाँ पर पैरामीटर्स लेता है, पैरामीटर 1, पैरामीटर सेकंड और पैरामीटर थर्ड। ये तीनों जो ये सेकंड और थर्ड पैरामीटर हैं, स्पीड और कॉल बैक फंक्शन, ये ऑप्शनल हैं। ठीक है। सो यहाँ पर एनिमेट में जो पहला पैरामीटर है ये बेसिकली CSS है, CSS लेता है। यहाँ पर हम CSS right करेंगे कि हम एनिमेट करते हैं तो उसका CSS क्या होगा। जैसे CSS से हम एनिमेट करेंगे, जैसे इसकी हाइट विड्थ बढ़ाना, कलर चेंज करना, तो ये यहाँ पर CSS लिखते हैं पहले पैरामीटर में। सेकंड पैरामीटर यहाँ पर स्पीड है, आप पहले भी डिस्कस कर चुके हैं हम इसको कि जो एनिमेशन होगा वो स्लो फास्ट या कैसे करना है। ठीक है। और थर्ड है कॉल बैक फंक्शन। तो ये क्या होता है, इन तीनों को हम यहाँ पर सबको प्रैक्टिकली यहाँ पर वन बाय वन यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सो यहाँ पर हम फिर स्टॉप एक फंक्शन होता है जो एनिमेशन को स्टॉप करने के काम में आता है। ठीक है। सो इसका भी सिंटैक्स हम देख सकते हैं, जो एलिमेंट है उस पर हम एनिमेशन लगा रहे हैं तो उसको स्टॉप करना है तो उसके साथ डॉट स्टॉप एक मेथड होता है। तो इन सब मेथड्स को जो भी हमने स्लाइड में अभी डिस्कस किया है, इसको हम यहाँ पर अब डिस्कस करेंगे प्रैक्टिकली। सो मैं यहाँ पर अपना एडिटर ओपन कर लेता हूँ। तो इसमें आप देख सकते हैं मैंने कुछ HTML code यहाँ पर लिखा हुआ है ऑलरेडी, ताकि हमारा टाइम यहाँ पर सेव हो सके, क्योंकि ये वीडियो लेंदी हो सकती थी, इसलिए मैंने क्या किया है, एक सिंपल सा HTML डॉक्यूमेंट यहाँ पर क्रिएट किया हुआ है जिसमें मैंने दो बटन क्रिएट किए हुए हैं। एक यहाँ पर मैंने डिव टैग क्रिएट किया हुआ है और जिसका CSS मैंने अप्लाई किया है, बैकग्राउंड कलर ब्लू, हाइट और विड्थ मैंने यहाँ पर इसकी सेट की गई है, ठीक है। सो इसको मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि हमने यहाँ पर ऑलरेडी ये HTML का जो डॉक्यूमेंट है ये क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। हेडिंग है, दो बटन है, स्टार्ट स्टॉप, और एक ये डिव टैग है जिसकी हाइट मैंने 100 100 दे रखी है और उसका बैकग्राउंड कलर है जो ब्लू कर रखा है, ठीक है। तो अभी इस पर कुछ भी नहीं हो रहा है क्योंकि हमने अभी यहाँ पर jQuery यहाँ पर यूज नहीं किया है। तो अब यहाँ पर हम यूज करते हैं अपनी jQuery को, जिसका यूज करके हम इस डिव जो एलिमेंट है जो इस पे हम यहाँ पर एनिमेशन लगाएंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो स्टार्ट एनिमेशन बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो एनिमेशन जो भी हम लगाएंगे वो स्टार्ट होगा, और stop animation पे क्लिक करेंगे तो वो स्टॉप हो जाएगा। पहले हम बात करते हैं स्टार्ट एनिमेशन की। सो हम चाहते हैं कि स्टार्ट एनिमेशन बटन है जिसकी आईडी यहाँ पर है बटन, या इसकी आईडी को हम चेंज कर सकते हैं, और let's say इसकी आईडी को भी मैं स्टार्ट दे देता हूँ, ठीक है, समझने के लिए। तो स्टार्ट बटन की आईडी स्टार्ट है, तो हम चाहते हैं कि जैसे ही स्टार्ट बटन पे क्लिक हो तो हमें एनिमेशन यहाँ पे लगाना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो बटन है स्टार्ट उसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, और फिर इस पे लगाएंगे if button है जो क्लिक होता है, ठीक है, तो क्लिक होगा तो यहाँ पर हम क्या करना चाहते हैं, ठीक है। तो जैसे ही ये क्लिक होगा तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारा डिव एलिमेंट है, ठीक है, उसको सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि हम डिव एलिमेंट पे यहाँ पर वो लगाने वाले हैं एनिमेशन। सो जो डिव एलिमेंट है उसकी आईडी मैंने यहाँ पे div1 दे रखी है, तो उसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा, और यहाँ पर जो animate method है उसका हम यूज करेंगे। हमने अभी देखा था कि animate method है जो एनिमेशन के लिए jQuery में यूज किया जाता है। अब इसमें तीन पैरामीटर होने वाले हैं, जिसमें मैंने बोला था पहला पैरामीटर है जो होगा CSS, second parameter जो है स्पीड, और थर्ड पैरामीटर है जो कॉल बैक फंक्शन। सेकंड और थर्ड पैरामीटर ऑप्शनल हैं। तो अब यहाँ पर हम फर्स्ट पैरामीटर की बात करते हैं सबसे पहले, क्योंकि सेकंड और थर्ड ऑप्शनल हैं, उनको ना भी दें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर पहला पैरामीटर है जो है CSS, ठीक है। तो हम CSS को लिखेंगे, वो करली ब्रैकेट्स में लिखा जाता है, ठीक है। इस तरह का सिंटैक्स होता है। यहाँ पर हम लिखेंगे CSS, comma करके यहाँ पर होता है हमारा स्पीड, थर्ड सेकंड पैरामीटर, और थर्ड होता है जो कॉल बैक फंक्शन है, ठीक है। तो ये तीन पैरामीटर इस तरीके से होते हैं। अभी हम बात करते हैं CSS की। तो CSS है जो ऐसे करली ब्रैकेट्स में हम यहाँ पर CSS लिखेंगे, ठीक है। तो CSS लिखेंगे तो मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करके अब यहाँ पर हम CSS लिखने वाले हैं। इससे पहले मैं इनको सेमी कॉलन लगा देता हूँ क्योंकि बाद में हम भूल जाते हैं तो फिर हमें ढूंढने में प्रॉब्लम आती है कि एरर कहाँ पे है। तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे CSS, ठीक है। तो CSS में अभी आप देखेंगे जो हमने यहाँ पर डिव टैग बना रखा है, इसका बैकग्राउंड कलर है जो यहाँ पर ब्लू है और हाइट और विड्थ सॉरी यहाँ पे 50-50 है, ठीक है। तो अब हम CSS में क्या करना चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि जैसे हमारे पास अभी ये है तो हम जैसे स्टार्ट एनिमेशन पे क्लिक करें तो हम चाहते हैं कि इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाए, इसकी हाइट विड्थ चेंज हो जाए और इसकी अभी पोजीशन चेंज हो जाए। ये सपोज एनिमेट करते हुए यहाँ से चलते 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 इधर आ जाए और इसकी हाइट विड्थ भी यहाँ पर चेंज हो जाए, ठीक है। तो ये हम यहाँ पर करना चाहते हैं लेट से। तो इसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे, सबसे पहले हम क्या चाहते हैं कि इसकी हाइट और विड्थ यहाँ पे चेंज हो जाए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे CSS में यहाँ पर हाइट इसकी चेंज करना चाहते हैं, तो हाइट यहाँ पे लेट से हम चाहते हैं कि ये हो जाती है 250 पिक्सल्स, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको कॉमा लगाना है, ठीक है। फिर हम चाहते हैं लेट से इसकी विड्थ है जो भी चेंज हो जाती है और वो हो जाती है 250 पिक्सल्स, ठीक है। तो यहाँ पर हम हमारी कंप्लीट CSS का कोड लिख सकते हैं, जितना भी हम उस पर एनिमेशन लगाना चाहते हैं, जिसमें उसमें क्या CSS लगाना चाहते हैं वो हमारे ऊपर है, ठीक है। और let's say इसकी पोजीशन भी हम चेंज कर देते हैं, अभी वो लेफ्ट में है तो हम इसका मार्जिन लेफ्ट, ठीक है, मार्जिन लेफ्ट यहाँ पर हम चेंज, सॉरी ये आएगा यहाँ पर, तो मार्जिन लेफ्ट हम यहाँ पर चाहते हैं लेट से हो जाता है हमारा 250 पिक्सल्स, ठीक है। मार्जिन लेफ्ट लेट से हम यहाँ पर 400 कर देते हैं कि मतलब लेफ्ट से वो उसकी पोजीशन चेंज हो जाएगी, ठीक है, कॉमा। और इसी तरीके से यहाँ पर हम जो मार्जिन टॉप से भी हम लेट से इसको चाहते हैं कि लेट से 100 पिक्सल हो जाए टॉप से, इसकी पोजीशन हमने चेंज की है, ठीक है। तो अभी हम ये चेक करके देखते हैं कि इसकी हाइट विड्थ चेंज हो रही है और लेफ्ट मार्जिन और टॉप मार्जिन चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। और तो और यहाँ पर हम बैकग्राउंड कलर भी इसका चेंज कर देते हैं। लेट से अभी इसका बैकग्राउंड कलर ब्लू है तो यहाँ पे हम बैकग्राउंड कलर या लेट से यहाँ पर हम येलो कर देते हैं, ठीक है। तो इसको मैं सेव करके यहाँ पर अब इसको चेक करता हूँ। हमने सिंपल क्या किया है, यहाँ पे कन्फ्यूजन मत होना, सिंटैक्स इसका बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। डिव टैग पे एनिमेट फंक्शन हमने यूज किया है और जो एनिमेट फंक्शन है जो यहाँ पर तीन पैरामीटर लेगा, तो हमने ब्रैकेट्स में करली ब्रैकेट्स में सिंपल यहाँ पर पहला पैरामीटर दिया है जो है CSS, ठीक है। तो ये CSS हमने अप्लाई कर दिया है। अब इसको सेव करके मैं अगर इसको एक बार इसका आउटपुट चेक करता हूँ तो हम देखते हैं कि ये स्टार्ट एनिमेशन बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये एनिमेशन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि मैं जैसे ही स्टार्ट एनिमेशन पे क्लिक करूँगा तो इसकी लेफ्ट से भी पोजीशन चेंज हो गई, टॉप से भी पोजीशन चेंज हो गई और इसकी हाइट और विड्थ भी यहाँ पे चेंज हो गई, ठीक है। तो आप मैं फिर से दिखा देता हूँ, आप देखेंगे जैसे स्टार्ट एनिमेशन पे क्लिक करेंगे तो ये एनिमेशन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अभी आप देखते हैं इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो हम स्पीड को अगर यहाँ पर चेंज करना चाहें तो यहाँ पर इसका बैकग्राउंड कलर चेंज नहीं हुआ है, वो पता नहीं क्यों नहीं हुआ मुझे। यहाँ पर हम येलो होना तो चाहिए था बैकग्राउंड कलर चेंज, अभी क्यों नहीं हुआ इसका मुझे नहीं आइडिया, मे बी हम कुछ मिस्टेक कर रहे होंगे। बैकग्राउंड कलर होना चाहिए था, ठीक है, वो देख लेंगे हम, देख लेना आप। तो यहाँ पर अब हम बात करते हैं कि इसकी स्पीड आप देख सकते हैं कि कितना फास्ट हो रहा है अभी, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं सेकंड पैरामीटर की, जो अभी आप देख सकते हैं ये ब्रैकेट चल रहा है जो एनिमेट फंक्शन के अंदर ही चल रहा है। इसका पहला पैरामीटर हो गया है। अब सेकंड पैरामीटर में हम कॉमा करके यहाँ पर स्पीड भी दे सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था स्लो फास्ट और जो भी स्पीड होती है पैरामीटर वो दे सकते हैं, या फिर हम मिली सेकेंड में सेकंड्स प्रोवाइड कर सकते हैं जो ये एनिमेशन हो रहा है कितने टाइम में कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। तो लेट से हम यहाँ पर 3 सेकंड प्रोवाइड कर देते हैं, मिली सेकेंड में 3 सेकंड यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया सेकंड पैरामीटर। तो अब क्या करेगा, जो ये इफेक्ट होगा ये 3 सेकंड का टाइम लेगा, मतलब कि ये इफेक्ट धीरे धीरे होगा, ठीक है। तो मैं इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं ये 3 सेकंड का टाइम ले रहा है, धीरे धीरे हो रहा है, ठीक है। पहले एकदम से फास्ट हो जा रहा था और इसमें मैं इसे स्टार्ट एनिमेशन पे क्लिक करूँगा तो ये धीरे धीरे इफेक्ट यहाँ पे अप्लाई होगा, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे सेकंड पैरामीटर जो कि है हमारा स्पीड। अब थर्ड पैरामीटर की बात करते हैं जो मैंने बताया था यहाँ पे है कॉलबैक फंक्शन। अब ये थर्ड पैरामीटर क्या करता है, बेसिकली यहाँ पे हम एक फंक्शन कंप्लीट एक फंक्शन लिख सकते हैं। यहाँ पे सिंटैक्स को थोड़ा सा ध्यान से देखने की ज़रूरत है बस, क्योंकि यहाँ पे फंक्शन के अंदर 3 पैरामीटर और फिर एक पैरामीटर में भी हम फंक्शन लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है आपको। सो अब ये देख सकते हैं, अब थर्ड पैरामीटर एक फंक्शन हो सकता है, हम फंक्शन के अंदर ही पैरामीटर देना तो उसमें भी एक फंक्शन हो सकता है यहाँ पे, वो होता है कॉलबैक फंक्शन। तो कॉलबैक फंक्शन का यूज कहाँ पे होता है कि कॉलबैक फंक्शन बेसिकली वहाँ पे हम कोई ऐसा टास्क करवाना चाहते हैं कि जब ये एनिमेशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद हम लेट से कुछ करवाना चाहते हैं, तो वो फंक्शन हम यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे कई बार हमारी ऐसी नीड हो सकती है कि हम कुछ कर रहे हैं, कुछ करना चाहते हैं, कोई टास्क परफॉर्म करना चाहते हैं, बट वो तब होना चाहिए जब वो एनिमेशन कंप्लीट हो जाए, ठीक है। अगर एनिमेशन कंप्लीट ही नहीं हुआ उससे पहले वो टास्क कंप्लीट हो जाए तो ऐसा नहीं चाहें हम चाहते हैं कि एनिमेशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद हम कुछ करना चाहते हैं। तो यहाँ पर वो फंक्शन हम यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं थर्ड पैरामीटर के रूप में कि हम क्या करवाना चाहते हैं जब एनिमेशन कंप्लीट हो जाएगा तब। तो अब फिर से यहाँ पर हम एक फंक्शन दे सकते हैं, ठीक है। फंक्शन के अंदर फंक्शन है, यहाँ पर ध्यान से देखिए। अब यहाँ पर हम कुछ भी दे सकते हैं। अभी मैं सिंपल यहाँ पर अलर्ट मैसेज प्रिंट कर देता हूँ, ठीक है, सॉरी।
अलर्ट मैसेज सिंपल यहाँ पर प्रिंट कर देता हूँ कि कुछ भी मैं प्रिंट कर देता हूँ, एनिमेशन कंप्लीटेड, ठीक है। और ये मैंने जो फंक्शन है अलर्ट मैसेज के बाद ऑफकोर्स हम कॉलन लगाएंगे, ठीक है। तो अब ये आप यहाँ पर हमने क्या किया है कि फंक्शन में हमने क्या दिया है कि एनिमेशन कंप्लीटेड, वो कुछ भी दे सकते हैं कि हम एनिमेशन कंप्लीट होने के बाद क्या टास्क करवाना चाहते हैं। तो एनिमेशन कंप्लीट हो जाएगा, पूरा एनिमेशन कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं कॉल बैक फंक्शन। मतलब कि एनिमेशन कंप्लीट होने के बाद कौन सा फंक्शन है जिसको आप कॉल करवाना चाहते हैं, कुछ टास्क परफॉर्म करवाना चाहते हैं, तो वो यहाँ पर हम डिफाइन कर सकते हैं। तो अब एनिमेशन पूरा कंप्लीट हो जाएगा तब यहाँ पर ये अलर्ट मैसेज प्रिंट करेगा एनिमेशन कंप्लीटेड, ठीक है। तो इसको मैं चेक कर लेता हूँ कि ये यहाँ पर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। सो अब देखेंगे यहाँ पर मैं स्टार्ट एनिमेशन पे क्लिक करूँगा तो ये 3 सेकंड का टाइम लेते हुए एनिमेट होगा, और जैसे ही यहाँ पर एनिमेशन कंप्लीट हो गया तो यहाँ पर अलर्ट मैसेज हमें दे रहा है कि एनिमेशन कंप्लीटेड, मतलब कि एनिमेशन पूरा कंप्लीट हुआ है उसके बाद ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। तो ये होता है कॉल बैक फंक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर हमने डिस्कस किया है कि एनिमेशन मेथड को कंप्लीट, हमने तीनों पैरामीटर्स को वन बाय वन यहाँ पर डिस्कस किया है। अब लास्ट हम बात कर लेते हैं यहाँ पर स्टॉप। अगर हम एनिमेशन को स्टॉप करना चाहते हैं तो क्या होता है, क्या कैसे कर सकते हैं। जैसे अभी मैं स्टार्ट करूँगा तो अब ये स्टार्ट एनिमेशन हो जाएगा, बीच में इसको कहीं रोकना चाहें, ठीक है, एनिमेशन को बीच में कहीं रोकना चाहें या उसको बिल्कुल से रोकना चाहें एनिमेशन को, ठीक है, तो उसके लिए हम स्टॉप बटन जो फंक्शन होता है उसका यूज करते हैं। तो अब हमने यहाँ पर बटन बना रखा है स्टॉप, ठीक है। तो let's say हम स्टॉप पे क्लिक करें तो एनिमेशन स्टॉप हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अब यहाँ देख सकते हैं कि ये एक कंप्लीट कोड है, ठीक है। ये स्टार्ट बटन पे क्लिक होने के बाद हमने ये क्या होना चाहिए, ये पूरा कोड है, ठीक है, यहाँ तक। इसके बाद फिर हम लिखेंगे, अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि अगर जो हमारा स्टॉप बटन है, ठीक है, वो क्लिक होता है तो हम क्या करना चाहते हैं, ठीक है। ये सिंपल है, इसमें कुछ नहीं करना। स्टॉप डॉट क्लिक, अगर स्टॉप जो बटन है वो क्लिक होता है तो हमें क्या करना है, हमें सिंपल जो जिस एलिमेंट पे, यहाँ पे ध्यान रखना, स्टॉप बटन क्लिक होगा तो स्टॉप पे क्लिक इवेंट लगाया तो स्टॉप आईडी यूज की है। अब एनिमेशन किस पे स्टॉप करना है, एनिमेशन तो डिव पे लगा रहे हैं ना हम, डिव एलिमेंट पे, ठीक है। तो डिव पे हमें एनिमेशन लगाना है तो यहाँ पर हमें डिव देना है, ठीक है, डिव 1, ठीक है, क्योंकि डिव 1 पे हम एनिमेशन लगा रहे हैं और इसके एनिमेशन को स्टॉप करना है तो सिंपल यहाँ पर स्टॉप कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल स्टॉप फंक्शन मैंने यहाँ पे यूज किया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर स्टॉप बटन क्लिक होगा तो जो डिव एलिमेंट पे जो एनिमेशन लग रहा है पहले से वो स्टॉप हो जाना चाहिए, ठीक है।
तो इसको मैं एक बार एग्जीक्यूट करके देख लेता हूँ कि ये वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब की बार मैं स्टार्ट एनिमेशन स्टार्ट करने के बाद स्टॉप बटन पे क्लिक करूँगा तो ये एनिमेशन रुकना चाहिए, ठीक है। आप देख सकते हैं स्टार्ट हुआ और मैंने इस पर क्लिक किया, सॉरी ये नीचे जा रहा है तो इस पर क्लिक नहीं कर पा रहा, मुझे इसके चलते एनिमेशन चलते हुए पे ही स्टॉप बटन पे क्लिक करना होगा, तो हम देखेंगे ये रुकेगा या नहीं रुकेगा, ठीक है। ये I think अभी वर्क नहीं कर रहा है। हम क्या कर सकते हैं कि इसका आप देख सकते हैं रुक गया, ठीक है। यहाँ पर स्टार्ट करने के बाद देख सकते हैं स्टॉप पे क्लिक करूँगा तो इसको बीच में हम कहीं भी रोक सकते हैं। स्टार्ट किया तो स्टार्ट किया, फिर स्टॉप किया, तो मतलब कि स्टॉप कर सकते हैं हम एनिमेशन को, ठीक है। तो ये है यहाँ पर stop method का यूज, यहाँ पर हम एनिमेशन को कैसे स्टॉप कर सकते हैं। तो I think हमने एनिमेशन को यहाँ पर कंप्लीट डिस्कस किया है। हमने देखा एनिमेशन कैसे कर सकते हैं, एनिमेट फंक्शन है, उसके तीन पैरामीटर होते हैं। पहला पैरामीटर होता है यहाँ पर CSS लिख सकते हैं, सेकंड पैरामीटर सेकंड यहाँ पर स्पीड पास कर सकते हैं, थर्ड पैरामीटर यहाँ पर हम फंक्शन भी पास कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फिर stop method के बारे में भी हमने डिस्कस किया कि एनिमेशन को स्टॉप कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली jQuery simple है, मैं बोलूँगा jQuery बहुत सिंपल है, जिसको सीखना बहुत ईजी है। बस यहाँ पर आपको एक बार सिंटैक्स को थोड़ा ध्यान से समझ लेना है, इसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पर सिंटैक्स मैं मानूंगा कि सिंटैक्स इसका कंफ्यूजिंग है, ठीक है। अगर आप बिगनर्स हैं, प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो ये कंफ्यूजिंग सिंटैक्स है इसका। आप देख सकते हैं यहाँ पर कैसे एनिमेट फंक्शन लगाया, उसके अंदर एक पैरामीटर, थर्ड पैरामीटर में फिर से फंक्शन लगाया, तो ये कंफ्यूजिंग है। ये तभी आपको अच्छे से समझ आएगा तब इसकी आप प्रैक्टिस करेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि इसकी आप प्रैक्टिस साथ साथ कर रहे होंगे। जो एटलीस्ट जो मैं कोड करवाता हूँ वो कोड आप खुद से बना रहे होंगे, तभी आपको jQuery समझ आएगा, जब इसका सिंटैक्स समझ आएगा। ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स सिंटैक्स है, तो मैं मानता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप इसको खुद से एक बार बिना देखे इसको बनाएंगे। जिसका आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो फिर आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। सो इस वीडियो में इतना ही डिस्कस करेंगे। अगर आप इस वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इससे आपको कुछ सीखने को मिला तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड ऐसी ही वीडियोज़ और ट्यूटोरियल्स यहाँ पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। So thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and keep practicing.